गुद्वर्णिंग फेंस दिपक चोहन दोस्तों आज आपके सामने एक नया टॉपिक लेकर आया हूं टॉपिक नया है लेकिन इस पकार के शब्दों वाला टॉपिक का जो वीडियो था मैं पहले से अपलोड कर चुका हूं लेकिन दोस्तों जितने आप अलग-अलग करेंगे वह आपके लिए ज्यादा इंपरेशनी होगा और ज्यादा अफ्रिक्टी होगा तो दोस्तों चालिए करते हैं आज का जो टॉपिक है बोर हो गया हूं उप गया हूं और परिशान हो गया हूं ठक गया हूं आप कुछ भी कह दीजी आपको इस्तेमाल करना पड़े जैसे मैं बिमार हूं I am sick तुम बिमारो you are sick वह बिमार थी Shiva sick वह बिमार होगा he will be sick लेकिन आज का जो टॉपिक है वो sick नहीं है sick off है जैसे आज की टॉपिक में भी हमको to be helping up का इस्तेमाल करना पड़ेगा समझेंगे पहले हम लोग डिसकस कर चुके हैं to be helping up का मतलब होता है है आने पर is MR था आने पर was वर होगा आने पर will be shall be हो सकता है can be हो सकता था could be होना चाहिए should be होना चाहिए था should have been हुआ करता था used to be ये सारे के सारे to be helping up होते हैं इसको अच्छे से याद करने की कोशिस करें और मैंने आपको बहुत पहले बताया था एक वीडियो में कि सारे sentences English के सारे sentences दो सिधान तो पर आधरीत होते हैं एक तो to be helping up और एक होता है tenses that's all दोस्तों उसका वीडियो आप देख लेंगे दोस्तों चाली करते हैं वहें किताब से बोर हो गई है she's sick of books आप पढ़ाने से बोर हो गए है you are sick of teaching दोस्तों किरिया आ रही है verb में आएंजी कहते हैं सारे verb में आएंजी जेरंड नहीं होते हैं अगर वह नाउन का काम करेगा तो ही जेरंड होगा किसी दिन में आपको verb में आएंजी जेरंड कब होता है और कब नहीं होता है यह हमनों डिसक्स करेंगे किसी और वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों वहें खेलने से बोर हो गई होगी, she will be sick of cooking food, where filmों से बोर हो सकता है, he can be sick of films, तुम्हें film देखने से बोर नहीं होना चाहिए, you should not be sick of watching films, हमें किताबों से बोर नहीं होना चाहिए था, we should not have been sick of books, हमें किताब पढ़ने से बोर नहीं होना चाहिए था, we should not have been sick of reading a book, वहें हर महोल से बोर हो जाय करती थी, she used to be sick of every atmosphere, तो दोस्तों ये सारे sentences मैंने आपको बताए, to be helping of से बन रहे हैं, पुराना वाला जो टॉपिक था, बिल्कुल ऐसा ही है, केवल word बदल गया है, that's all दोस्तों, धन्यवाद मेरे वीडियो को अंतक देखने के लिए, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज इससे लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों को शेर करें, और चेनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आपको हर नई वीडियो का नोटिपिकेशन मिलता रहेगा, धन्यवाद, बहुत जद मिलेंगे, इसी परकार की नई कोशि जिसके साथ नए परोकिस है।